हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी में विशेषण क्या है ये समझने वाले हैं। विशेषण मतलब एडजेक्टिव्स। हम विशेषण की डेफिनेशन या परिभाषा देखते हैं। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम का गुण, दोष, रंग, संख्या, माप आदि बताता है उसे विशेषण कहते हैं। विशेषण क्या है? तो जो संज्ञा मतलब नाउन या सर्वनाम, सर्वनाम मतलब प्रोनाउन, नाउन या प्रोनाउन के गुण दोष मतलब क्वालिटीज, नंबर्स, क्वांटिटी आदि बताते हैं, उन्हें विशेषण कहते हैं। हम जब विशेषण के टाइप्स देखेंगे तो इसे और डिटेल में समझेंगे। विशेषण जिस शब्द की विशेषता प्रकट करता है उसे विशेष्य कहते हैं। विशेषण जिस शब्द के बारे में और इंफॉर्मेशन देता है उस शब्द को विशेष कहते हैं। मतलब संज्ञा या सर्वनाम वाला जो शब्द होता है उस, उसे विशेष कहते हैं। यहाँ मैंने कुछ वाक्य लिखे हुए हैं। इन वाक्यों के आधार पर हम विशेषण क्या है ये समझते हैं। रमेश सीमा का भाई है। रमेश सीमा का बड़ा भाई है। पहले और दूसरे दोनों वाक्यों में भाई यह संज्ञा है, संज्ञा मतलब नाउन है। और दूसरे वाक्य में बड़ा यह संज्ञा के बारे में और अधिक जानकारी देता है या संज्ञा की विशेषता बताता है। कैसा भाई है तो बड़ा भाई है, तो बड़ा यह शब्द विशेषण है जो कि भाई इस शब्द के बारे में या भाई इस संज्ञा इस नाउन के बारे में और ज्यादा इंफॉर्मेशन देता है। यह गुलाब का फूल है। उसके बाद दूसरा वाक्य है, गुलाब का फूल सुंदर है। पहले वाक्य में फूल और गुलाब ये दो संज्ञाएं हैं, पर इस वाक्य में विशेषण नहीं है। दूसरे वाक्य में सुंदर यह विशेषण है, सुंदर यह adjective है जो फूल के बारे में और अधिक विशेष जानकारी देता है। तो यहाँ फूल यह संज्ञा है, नाउन है और सुंदर यह विशेषण है। अगला वाक्य है, मैदान में बच्चे खेल रहे थे। इस वाक्य में संज्ञा है मैदान और बच्चे, पर इस वाक्य में विशेषण नहीं है। तो जो दूसरा वाक्य लिखा हुआ है, मैदान में चार बच्चे खेल रहे थे, तो चार यह विशेषण है जो बच्चे इस संज्ञा के बारे में, इस नाउन के बारे में और अधिक विशेष इंफॉर्मेशन देता है।
मैं आम खरीद लूंगा। इस वाक्य में आम नाउन है, संज्ञा है, पर इस वाक्य में कोई भी विशेषण नहीं है। जबकि जो दूसरा वाक्य लिखा है, मैं कुछ आम खरीद लूंगा, कुछ शब्द आम के बारे में और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है, उसकी विशेषता बताता है। कितने आम खरीद लूंगा तो कुछ खरीदूंगा। कुछ मतलब यहाँ निश्चित नहीं है, यह अनिश्चित है। तो इस वाक्य में आम यह नाउन है, संज्ञा है और कुछ यह विशेषण है, adjective है। तो पहले वाक्य में बड़ा यह शब्द, यह विशेषण भाई इस शब्द की विशेषता बताता है। दूसरे वाक्य में फूल की विशेषता सुंदर यह शब्द बताता है। अगले वाक्य में चार यह शब्द बच्चे इस संज्ञा की विशेषता बताता है और कुछ यह शब्द आम की विशेषता बताते हैं। तो जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं या उनके बारे में और ज़्यादा इंफॉर्मेशन देते हैं, उन्हें विशेषण कहते हैं। और जिस शब्द की विशेषता विशेषण बताता है उसे विशेष्य कहते हैं। जब हम इन वाक्यों को ध्यान से देखते हैं तो ये समझते हैं कि विशेषण शब्द अगर वाक्य से निकाला जाए, उस सेंटेंस से निकाला जाए तो भी मीनिंगफुल सेंटेंस बनता है। जैसे रमेश सीमा का बड़ा भाई है, बड़ा यह विशेषण है, ये हमने देखा। अगर हम बड़ा इस शब्द को निकालते हैं और रमेश सीमा का भाई है यह वाक्य लिखते हैं तो भी यह मीनिंगफुल सेंटेंस बनता है। वैसे ही हम इन वाक्यों से सुंदर, चार, कुछ इन विशेषणों को निकालते हैं, फिर भी यह मीनिंगफुल सेंटेंसेस बनेंगे। जैसे मैं कुछ आम खरीद लूँगा, जब हम इसमें से कुछ निकालते हैं तो मैं आम खरीद लूँगा, यह मीनिंगफुल सेंटेंस बनता है। या चार इस विशेषण को निकालने के बाद मैदान में बच्चे खेल रहे थे, यह भी मीनिंगफुल सेंटेंस बनता है। तो विशेषण ऐसा शब्द होता है जो संज्ञा या सर्वनाम के बारे में और ज़्यादा इंफॉर्मेशन देता है, पर विशेषण को वाक्य से निकालने के बाद भी मीनिंगफुल सेंटेंस बनता है। अब हम यहाँ विशेषण और विशेष्य को समझेंगे। बड़ा यह विशेषण है, बड़ा शब्द किसके बारे में और इंफॉर्मेशन दे रहा है? तो भाई इस शब्द के बारे में दे रहा है, तो भाई विशेष्य है। सुंदर यह विशेषण है और गुलाब यह विशेष्य है। नेक्स्ट सेंटेंस में चार शब्द किसके बारे में और जानकारी देता है या और इंफॉर्मेशन देता है, तो बच्चे इस शब्द के बारे में और इंफॉर्मेशन देता है, तो चार यह विशेषण है और बच्चे यह विशेष्य है। कुछ यह विशेषण है जो आम इस शब्द के बारे में और जानकारी देता है।
वहाँ चार किताबें हैं। कितनी किताबें हैं? चार किताबें हैं। तो चार यह शब्द विशेषण है और किताबें यह विशेष्य है। तो इन शॉर्ट यह समझना है कि जो विशेषण शब्द है वो किस नाउन या प्रोनाउन मतलब संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं या उनके बारे में और ज़्यादा इंफॉर्मेशन देते हैं, उस संज्ञा या सर्वनाम को विशेष्य कहते हैं। हमने इससे पहले जितने भी वाक्य देखे उन सभी वाक्यों में विशेषण यह विशेष्य के पहले आया था, मतलब adjective यह नाउन या प्रोनाउन के पहले आया था, पर विशेषण यह नाउन या प्रोनाउन के बाद भी आ सकता है। जैसे इस वाक्य में शेर ताकतवर होता है, शेर नाउन है, संज्ञा है और ताकतवर विशेषण है या adjective है। मालिक दयालु थे, मालिक यह नाउन है, विशेष्य है और दयालु यह विशेषण है। कांच के टुकड़े छोटे-छोटे हैं, कांच के टुकड़े यह नाउन है और छोटे-छोटे यह विशेषण है, यह adjective है। लोगों को ईमानदारी से अपना काम करना चाहिए, लोग यहाँ नाउन है और ईमानदारी यह adjective है। तो विशेषण यह संज्ञा या सर्वनाम के पहले भी आ सकता है या संज्ञा या सर्वनाम के बाद भी आ सकता है। नेक्स्ट वीडियो में हम विशेषण का टाइप देखेंगे।